Welcome back. हमने class 11 Secretarial Practice that is SP का Chapter 7 स्टार्ट किया है, Company Meeting 1। पिछले वीडियो में हमने इस चैप्टर का Proper Conduct of Meeting ये पर्टिकुलर टॉपिक स्टार्ट कर दिया था, जिसमें हमने दो टॉपिक्स ऑलरेडी कवर अप कर लिए हैं, that is proxy and motion. हमने ये दोनों टॉपिक डिटेल में पिछले वीडियो में स्टडी कर लिया था। इस वीडियो में हम Voting से टॉपिक स्टार्ट करेंगे। सो टॉपिक स्टार्ट करते हैं। Let's see Voting क्या है। ऑलराइट, तो सबसे पहले उसका मतलब समझ लेते हैं। Let's see, to vote means to express opinion in a formal way. तो Voting का मतलब होता है वोट करना। वोट करने का मतलब है अपना ओपिनियन एक्सप्रेस करना, हम, हम क्या सोचते हैं, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, वो लोगों को बताना, but in a very formal way. Alright, after discussion on motion in a meeting it is put to vote for knowing the opinion of members. एक बार मीटिंग के अंदर मोशन के ऊपर डिस्कशन हो गया, मोशन क्या है तो हमने पिछले वीडियो में स्टडी कर लिया था। मोशन क्या है, ये एक प्रपोजल है जो कि मीटिंग में प्रेजेंट किया जाता है किसी भी मेंबर द्वारा। अगर किसी पर्टिकुलर मेंबर को किसी भी टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करना है तो वो प्रपोजल रखता है मीटिंग में और उसके ऊपर डिस्कशन होता है। तो मोशन के ऊपर एक बार डिस्कशन हो गया, उसके बाद जितने भी मेंबर्स हैं उनका क्या ओपिनियन है, वो क्या डिसीजन लेना चाहते हैं, ये पता करने के लिए वोट किया जाता है। Voting is necessary to ensure the sense और द ट्रेंड ऑफ मीटिंग। और Voting बहुत ज़रूरी है ये देखने के लिए कि मीटिंग में जितने लोग हैं वो क्या सोचते हैं, उनका क्या डिसीजन है। तो डिसीजन और फैसला जानने के लिए वोट करना बहुत ज़रूरी है। Each shareholder has a right to vote on each motion in a lawful manner. और हर एक शेयर होल्डर के पास ये अधिकार है कि वो मीटिंग में वोट कर सके और हर एक मोशन पे उनको वोट करने का अधिकार है, वो भी लॉफुल मैनर में। कंपनीज का जो लॉ है उनके उसके तहत members that is share holders के पास ये अधिकार दिया गया है कि वो हर एक मोशन में वोट कर सकें। Alright, next is method of voting. अब Voting के भी कुछ मेथड्स है, किन किन तरीकों से वोट किया जा सकता है मीटिंग में। Let's see, एक एक करके देखते हैं। First is voting by voice. तो voting by voice मतलब बोलकर, आवाज़ देकर वोट किया जा सकता है मीटिंग में। क्या है देखते हैं। Under this method, the members are requested to say yes if they are in favor of the motion or say no if they are against the motion. तो इस पर्टिकुलर मेथड में क्या जा-, क्या होता है, बोलकर हमें वोट करना होता है। That is अगर हम फेवर में वोट करना चाहते हैं तो येस बोलना होगा, और अगर अगेंस्ट में वोट करना चाहते हैं मोशन के तो हमें नो बोलना होगा। Alright, decision is taken on the basis of volume of voice. और डिसीजन जो है, फैसला किसके बेसिस के ऊपर लिया जाता है, वॉल्यूम ऑफ वॉइस। मतलब अगर येस की आवाज़ ज़्यादा होगी तो फेवर में जाएगा, डिसीजन लिया जाएगा, और अगर नो का वॉल्यूम जो है वो ज़्यादा होगा, नो का जो आवाज़ है वो ज़्यादा होगा तो नो के फेवर में डिसीजन लिया जाएगा, फैसला लिया जाएगा। Alright, this method is exercise rarely. The volume of voice does not give the clear idea about the majority of votes. तो मोस्टली जो डिसीजन है, ये जो Voting का जो टाइप है voting by voice, ये जो मेथड है वो मोस्टली यूज़ नहीं किया जाता है किसी भी Company Meeting में, क्योंकि voting by voice ये जो मेथड है वो क्लियर आइडिया नहीं देता है, क्लियर डिसीजन नहीं ले सकते हैं हम Voting by voice से, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, येस बोलने वाले लोग ज़्यादा होते हैं लेकिन वॉल्यूम जो है वो येस का वो ज़्यादा नहीं हो सकता। कभी-कभी लोग धीरे से येस भी बोल सकते हैं, राइट। और अगर नो के लोग कम हैं लेकिन उनका वॉल्यूम अगर ज़्यादा है तो लोगों को लगेगा कि नो बोलने वाले ज़्यादा लोग हैं, तो इससे क्लियर आइडिया नहीं मिलता है और डिसीजन प्रॉपर नहीं लिया जा सकता। इसीलिए voting by voice जो है ये मेथड बहुत कम यूज़ किया जाता है मीटिंग में, right. Next is voting by division. अब voting by division क्या है, let's see. Under this method present members are divided into two groups. तो voting by division के तहत में ये जो मेथड है इसके अंदर क्या किया जाता है, जो जितने भी मेंबर्स हैं, मतलब जितने भी लोग मीटिंग में प्रेजेंट हैं उनको दो ग्रुप्स में डिवाइड किया जाता है। Member in favour and those against the matters are asked to go in a different rooms. तो दो अलग-अलग रूम्स जो हैं वो बनाए जाते हैं और जितने भी लोग इन फेवर में हैं वो एक रूम में होंगे, एक रूम में जाएंगे, और जितने भी मेंबर्स नो के अगेंस्ट में है, मतलब जो मोशन के अगेंस्ट में है वो दूसरे रूम में जाएंगे। Then the trend of meeting is ensured by counting and chairman declares the result. और फिर क्या फैसला कैसे लिया जाएगा, जितने भी जी, जितने भी मेंबर्स हैं जो कि येस के फेवर में है वो एक रूम में और नो के जो फेवर में है वो दूसरे रूम में होंगे। तो जितने भी मेंबर्स हैं उनका काउंटिंग किया जाएगा और नंबर लिखा जाएगा, और नो वाले में जितने हैं उस रूम में उनका नंबर्स काउंट करके वहाँ पे लिखा जाएगा। फिर चेयरमैन जो है वो नंबर्स देख के काउंट करके डिसाइड करेगा कि नो के लिए ज़्यादा है कि येस के लिए ज़्यादा है, और जो ज़्यादा होगा उस फेवर में डिसीजन लिया जाएगा मीटिंग का। Alright, next is voting by show of hands according to section 107। तो voting by show of hands क्या है, let's see. ये show of hands जो है वो पहले भी हमने देखा था, show of hands किस तरीके से किया जाता है, नाम आया है पहले भी पिछले वीडियोस में। तो इसका मतलब क्या है, किस तरीके से वोट किया जाता है by show of hands, let's see. This method is used in general meeting of a company. Mostly जो show of hands ये पर्टिकुलर टाइप का जो voting है वो जनरल मीटिंग में होता है। जनरल मीटिंग मतलब जो शेयर होल्डर्स की मीटिंग होती है उस मीटिंग के अंदर show of hands का जो voting है इस तरीके से voting किया जाता है, ये मेथड यूज़ किया जाता है। After the discussion on the motion, the chairman requests the member to raise their hands in favor or against the motion. तो मोशन के ऊपर एक बार डिस्कशन हो जाती है, जो चर्चा है, जो भी डिस्कशन है, आर्ग्यूमेंट्स है, वो एक बार पूरी हो गई, उसके बाद चेयरमैन जो है वो मेंबर्स से रिक्वेस्ट करते हैं कि जितने भी लोग फेवर में हैं वो अपना हाथ उठाएं, रेस करें, तो उसके बाद वहाँ पे काउंटिंग होगी, और जितने भी लोग अगेंस्ट में हैं मोशन के वो अपना हाथ उठाएं। Alright, the chairman declares result by counting the numbers of hands in favour और अगेंस्ट द प्रपोजल. तो चेयरमैन डिक्लेयर कैसे करेगा रिजल्ट, जितने भी लोगों ने हाँ के लिए हाथ उठाया है वो नंबर्स काउंट करके नोट डाउन किया जाएगा, और जितने भी लोगों ने ना के लिए अगेंस्ट में हाथ उठाया है वहाँ पे फिर नंबर्स काउंट करके नोट डाउन किए जाएंगे। उसके बाद एंड में रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा by counting the numbers of hands in favours में कितने लोगों ने बोला है और अगेंस्ट में कितने लोगों ने बोला है, उसके तहत फैसला लिया जाएगा। Alright, next is.
Voting by ballot. अब voting by ballot क्या है? Under this method to record the vote, ballot papers are distributed to every members and they are deposited in the ballot box. The votes are counted and the result is declared. This method maintains secrecy in voting. तो अभी ballot जो है यहाँ पे क्या होता है, voting जो है वो ballot box से होती है। मोस्टली जो पुरानी मूवीज़ होती थी वहाँ पे देखा होगा कि voting कैसे होती है। एक पेपर होता है, उसके ऊपर या तो स्टैम्प करना होता है, कुछ लिखना होता है और पेपर फोल्ड करके एक बॉक्स में डाल देते हैं। तो वो बॉक्स क्या था, ballot बॉक्स होता है वो। ऑलराइट, तो सेम होता है Meeting में भी इस पर्टिकुलर मेथड में, voting by ballot में ballot पेपर्स दिए जाते हैं, हर एक मेंबर्स को डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं और मेंबर्स को जो भी अपना वोट देना है जिस भी पर्टिकुलर फेवर में, उस पर्टिकुलर पेपर में, ballot पेपर में वो लिख के वो पेपर को फोल्ड करके ballot बॉक्स में डाल देते हैं। और उसके बाद फिर जितना जो भी चेयरमैन है या जो भी पर्टिकुलर मेंबर जो या तो फिर जो भी अथॉरिटी जिसको जो काउंट करेगा वोट, वो वोट काउंट करेगा ballot पेपर्स को देखकर और ये फेवर में जितने नंबर्स है वो नोट डाउन करेगा और अगेंस्ट में जितने नंबर्स है वो नोट डाउन करके डिक्लेयर करेगा रिजल्ट। और मोस्टली ये जो मेथड है voting by ballot के अंदर सीक्रेसी मेंटेन की जाती है, मतलब लोगों को पता नहीं होगा किसने अगेंस्ट में वोट किया है और किसने फेवर में वोट किया है। ऑलराइट, तो सीक्रेसी अगर मेंटेन करनी है तो voting by ballot method use कर सकते हैं। Next is voting electronically. अब voting electronically मतलब इलेक्ट्रिकल कोई मशीन होगी उसके वो यूज़ करके voting की जाएगी। ऑलराइट, तो सेक्शन 108 के तहत क्या है, the central government may prescribe certain companies for having compulsorily electronic voting in general meeting. तो जनरल Meeting में जो शेयर होल्डर्स की Meeting होती है उसमें इलेक्ट्रॉनिक मशीन यूज़ की जाएगी voting करने के लिए, और वो भी हर एक कंपनी के लिए एप्लीकेबल नहीं है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट प्रिस्क्राइब करेगी, मेंशन करती है, बोलती है कि कुछ कुछ कंपनीज हैं जिन्हें कंपलसरीली, मतलब ज़रूरी है कि वो कंपलसरीली electronically ही voting करें। अगर उनकी जनरल Meeting होती है, शेयर होल्डर्स की Meeting होती है, तो वहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक तरीके से मशीन जो है उसके ऊपर ही voting की जाएगी। Members may exercise his right to vote by the electronic means. और जितने भी मेंबर्स हैं उनको इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट दिया रहेगा, हो सकता है मशीन हो, बटन प्रेस करना हो, या उनके हाथ में कुछ रिमोट होगा, उसके बटन को प्रेस करके वो क्या कर सकते हैं, अपना वोट कास्ट कर सकते हैं, अपना वोट दे सकते हैं। Alright, next is voting by postal ballot. अब voting by postal ballot क्या है? Section 110, the central government may prescribe certain companies for having voting by postal ballot. Ballot papers are sent by post to the members. अब ये भी सेम तरीका है, बट ballot पेपर्स यहाँ पे क्या होते हैं, पोस्ट द्वारा सेंड किए जाते हैं, मतलब लोगों के घर तक बाय पोस्ट जो है वो बैलेट पेपर्स मेंबर्स के घर तक पहुंचाए जाते हैं बाय दी कंपनीज मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ कंपनीज को प्रिस्क्राइब करती है, कुछ कंपनीज के नाम मेंशन करती है, जिनके पास ये अथॉरिटी होती है, पावर्स होती हैं कि अगर उनको voting करनी है, किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए डिसीजन लेना है, तो वो क्या करें, बैलेट पेपर्स जो होते हैं वो मेंबर्स के घर तक पोस्ट करें और मेंबर्स को जो भी पर्टिकुलर डिसीजन लेना है, वोट करना है, वो बैलेट पेपर पे लिख कर वापस क्या करेंगे, कंपनी को वो पेपर जो है वापस रीपोस्ट कर देंगे और फिर काउंटिंग करके कितने लोगों ने फेवर में और कितने लोगों ने अगेंस्ट में वोट किया है उसके अकॉर्डिंग डिसीजन लिया जाएगा। Alright, next is voting by poll. अब voting by poll क्या है? Poll can be demanded after the declaration of result by the show of hands. तो show of hands जो है मतलब हाथ उठा के हमने एक बार वोट कर लिया, उसके बाद भी लोगों को लगता है जितने भी मेंबर्स है कि नहीं ये डिसीजन नहीं लेना चाहिए, हमें पोल के पोल डिमांड करना है उनको, मतलब पोल के द्वारा उनको voting करनी है। तो show of hands एक बार हो चुका वोट, फिर भी अगर वो नहीं मानते उस डिसीजन को तो पोल डिमांड किया जाता है, फिर पोल द्वारा voting की जाती है। Under this method each member can vote in proportion to the number of shares held by him. क्योंकि voting by poll के अंदर एक एडवांटेज क्या है कि जितने भी मेंबर्स होते हैं Meeting में प्रेजेंट, उनके पास जितने भी शेयर्स हैं वो उसके प्रपोर्शन में वोट कर सकते हैं। अगर एक मेंबर के पास दस शेयर्स हैं तो वो दस बार वोट कर सकता है voting by poll में। ऑलराइट, अगर किसी मेंबर के पास पाँच वोट है तो वो पाँच ही बार वोट कर सकता है, किसी मेंबर के पास बीस शेयर्स है तो वो बीस बार वोट कर सकता है। तो voting by poll के अंदर मेंबर्स जो हैं वो अपना वोट जो है वो अपने शेयर्स के नंबर के हिसाब से वोट कर सकते हैं, क्योंकि show of hands में तो एक बार हाथ उठाया और वो काउंट हो गया, तो वहाँ पर उस टाइप से क्या होगा, डिसीजन लिया जाएगा। बट voting by poll में क्या होगा, जितने भी मेंबर्स हैं उनके पास जितना वोट है वो उतने नंबर्स में क्या कर सकते हैं, अपना वोट दे सकते हैं। अगर दस शेयर्स हैं तो दस बार वोट कर सकते हैं। तो ये एक एडवांटेज होता है voting by poll में। Polling papers are given to members and proxies for recording their votes. तो यहाँ पे पोलिंग पेपर दिया जाता है मेंबर्स को और प्रॉक्सीज को। तो voting by poll के अंदर प्रॉक्सी जो होते हैं उनको भी अलाउड होता है वोट करने के लिए। तो पोलिंग पेपर दिया जाता है मेंबर्स को और प्रॉक्सी को, वो अपना वोट उस पर्टिकुलर पेपर में रिकॉर्ड कर सकते हैं। The result of poll is final and not be challenged. और ये जो पोल का जो रिजल्ट होता है, मतलब पोल की voting by poll द्वारा जो भी रिजल्ट आएगा, जो फैसला आएगा, वो फाइनल फैसला होता है, फाइनल डिसीजन होता है और Meeting में उस फैसले को उसके बाद कोई और चैलेंज नहीं कर सकता। Alright, next is legal provisions regarding voting by poll. अब कुछ रूल्स हैं, कुछ लीगल प्रोविजंस हैं रिगार्डिंग voting by poll. क्या है? First is the chairman can demand poll. तो चेयरमैन जो है वो भी पोल के लिए डिमांड कर सकता है।
एक ये next in in case of private company, अगर प्राइवेट कंपनी है तो voting by poll कब होगा या फिर किस तरीके से डिमांड किया जाएगा, कौन बोल सकता है कि हमें voting by poll से ही वोट करना है। तो in private company poll can be demanded by one member when not more than seven members are present. अगर किसी मीटिंग में, वो भी प्राइवेट कंपनी के लिए है ये, ऑलराइट, किसी मीटिंग में सात मेंबर्स, सेवन मेंबर्स से कम लोग अगर मीटिंग में प्रेजेंट है तो उनमें से कोई एक मेंबर भी अगर बोलता है कि उसे voting by poll करना है तो पोल से voting होगी। Alright, and by two members when more than seven members are present, या तो फिर सेवन मेंबर्स से ज़्यादा कोई अगर मेंबर्स प्रेजेंट है मीटिंग में, that is meeting है और सात लोग सेवन मेंबर्स से ज़्यादा अगर हैं प्रेजेंट, तो कम से कम दो लोग अगर बोलेंगे कि उन्हें voting करनी है लेकिन voting by poll करना है तो पोल जो है वो दिया जाएगा, ग्रांट किया जाएगा, तो voting by poll होगा। Alright, next is in case of public company poll can be demanded by at least five members present in person और बाय प्रॉक्सी। तो अगर पब्लिक कंपनी है, गवर्नमेंट कंपनी है कोई, तो वहाँ पे कम से कम पाँच मेंबर्स मीटिंग में जितने भी मेंबर्स प्रेजेंट हैं, चाहे वो मेंबर्स हो चाहे प्रॉक्सी हो, तो उनमें से कम से कम फाइव मेंबर्स जो हैं वो अगर पोल की डिमांड करते हैं तो पोल ग्रांट किया जाएगा, voting by poll होगा। Next is it can also be demanded by any member या तो फिर मेंबर्स प्रेजेंट इन पर्सन और by proxy holding one tenth of the total voting of voting powers. तो जितने भी मेंबर्स प्रेजेंट हैं मीटिंग में, चाहे वो प्रॉक्सी इंक्लूड करके भी, ऑलराइट, तो प्रॉक्सी हो चाहे मेंबर्स हो, अगर उनके पास voting power है लेकिन वन टेंथ voting power है तो वो पोल डिमांड कर सकते हैं। Next is the vote must be conducted within forty eight hours of its demand. तो पोल द्वारा अगर voting करनी है तो उसके लिए कुछ पर्टिकुलर प्रोसीजर्स फॉलो करने होंगे, कुछ सारा के सारे इंतज़ाम करना होगा, तो उसके लिए थोड़ा टाइम लगता है। तो एक बार बोला है कि अगर voting by poll करना है तो फोर्टी एट आवर्स, दो दिन के अंदर voting by poll जो है वो हो जाना चाहिए। Next is the decision taken by poll is final and can not be changed. तो एक बार पोल जो है voting by poll द्वारा डिसीजन ले लिया, फैसला ले लिया, उसके बाद उस डिसीजन को कोई भी चेंज नहीं कर सकता, चैलेंज नहीं कर सकता, वो फाइनल डिसीजन होगा। Next is demand for poll can be withdrawn any time by the person who demanded it. तो कोई भी पर्टिकुलर पर्सन जो कि डिमांड करता है पोल के लिए, voting by poll के लिए, अगर सेवन मेंबर्स हैं किसी पब्लिक प्राइवेट कंपनी में, या तो फिर अगर सेवन मेंबर्स से ज़्यादा हैं, तो अगर किसी भी पर्सन ने जिसने ये बोला है कि उसे voting करनी है बट voting by poll अगर करना है, पोल डिमांड करते हैं, तो वो किसी भी टाइम अपना जो वोट है, मतलब डिमांड है फॉर पोल, वो विड्रॉ कर सकते हैं कि उन्हें voting द्वारा, पोल द्वारा voting नहीं करनी है। ऑलराइट, तो ये था Legal provisions regarding voting, मतलब कौन-कौन पर्टिकुलर लोग कौन-कौन सिचुएशन में या किस सिचुएशन में voting जो है बाय पोल डिमांड कर सकते हैं। चेयरमैन डिमांड कर सकते हैं कंपनी के, प्राइवेट कंपनी में कब कब डिमांड किया जा सकता है पोल के लिए voting करना।
पब्लिक कंपनी में कब डिमांड किया जा सकता है, तो वो voting by Poll जो है वो कौन डिमांड कर सकता है, ये, ये सारे पॉइंट्स उसके लिए थे। नेक्स्ट इज मेरिट्स। अब voting by Poll का मेरिट्स क्या है, एडवांटेज क्या है। Proxies are allowed to vote, तो प्रॉक्सी जो है अगर voting by Poll हो रहा है तो वहाँ पे प्रॉक्सी भी वोट कर सकते हैं, ये एक एडवांटेज है। Secrecy can be maintain under this method, तो इस पर्टिकुलर मेथड में भी सीक्रेसी मेंटेन की जाती है because vote जो है वो पोलिंग पेपर पे होता है, तो पेपर में वोट कास्ट करते हैं लोग और वो डालते हैं, इसके लिए सीक्रेसी मेंटेन की जाती है, ये भी एक एडवांटेज है। It is a scientific method of voting, की एक साइंटिफिक मेथड है voting करने का। Share holder can vote in proportion of shares held, और शेयर होल्डर्स जो हैं वो वोट कैसे कर सकते हैं, in proportion of the shares held, जितना शेयर्स उनके पास है उसी के प्रपोर्शन में वो वोट कर सकते हैं, तो ये भी उनके लिए क्या है, ये एक एडवांटेज है। नेक्स्ट इज डीमेरिट्स, तो कुछ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। First is under this method one share one vote principle is exercise, hence this method is criticised as capitalist method of voting. तो इस मेथड के अंदर वन शेयर वन वोट है, ये प्रिंसिपल फॉलो किया जाता है, ये रूल फॉलो किया जाता है, तो ये क्या है, डीमेरिट है, डिसएडवांटेज है, क्योंकि कोई कोई जो होता है शेयर होल्डर्स उनके पास ज़्यादा शेयर्स होते हैं तो वो ज़्यादा voting कर सकते हैं, ज़्यादा बार वोट कर सकते हैं, और किसी के पास कम होते हैं तो वो कम बार वोट कर सकते हैं। तो यहाँ पे डिसीजन जो है वो प्रॉपरली नहीं लिया था, लिया जा सकता। ऑलराइट, जिसके पास ज़्यादा शेयर्स है उसके पास ज़्यादा, ज़्यादा पावर्स है वोट करने का, राइट। तो ये एक डिसएडवांटेज है। This method is expensive, time consuming and complicated. और ये जो मेथड है voting by Poll, ये थोड़ा एक्सपेंसिव है, इसके ऊपर खर्चा ज़्यादा आता है क्योंकि बहुत सारी चीज़ों का अरेंजमेंट करना पड़ता है। ऑलराइट, टाइम भी काफ़ी लगता है because पोलिंग पेपर देना पड़ेगा, फिर उसके बाद पूरा प्रोसीजर पूरा सेटअप करना पड़ेगा, और कॉम्प्लिकेटेड भी है काउंटिंग वगैरह करने के लिए, इतने सारे लोग हैं, इतना शेयर्स हैं, तो कितना वोट वो लोग कास्ट कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें काउंट करने के लिए। तो इसके लिए ये जो मेथड है ये एक्सपेंसिव है, मतलब बहुत ज़्यादा खर्च आता है इसमें, टाइम बहुत लगता है और कॉम्प्लिकेटेड भी है। ऑलराइट, तो ये पूरा का पूरा जो टॉपिक था रिलेटेड टू voting था। I hope आपको पूरा का पूरा टॉपिक जो था voting से रिलेटेड वो समझ में आया होगा। सो, यहाँ पर ये टॉपिक स्टॉप करते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक है रिजोल्यूशन का, वो हम नेक्स्ट वाले वीडियो में कवर अप करेंगे। ऑलराइट, सो आई होप आपको ये जो टॉपिक था voting का वो पूरा समझ में आया होगा। That is इस टॉपिक में, इस वीडियो में हमने voting ये पर्टिकुलर टॉपिक कवर किया पूरा का पूरा। इसमें हमने voting का मीनिंग समझा एंड टाइप्स ऑफ voting हमने समझा। अलग-अलग टाइप की वोटिंग्स होती हैं जो कि कंपनी में की जाती हैं मेंबर्स द्वारा। एंड पोल जो होता है वो एक इंपॉर्टेंट टाइप का voting होता है, वोट जो किया जा सकता है बाय पोल। हमने उसका मतलब समझा, प्रोविजंस रूल समझा कि कौन-कौन से सिचुएशन में पोल डिमांड किया जा सकता है, कौन-कौन पर्टिकुलर मेंबर्स जो हैं वो पोल डिमांड कर सकते हैं, उसका एडवांटेज क्या है और उसका डिसएडवांटेज क्या है, merits and demerits. Alright, so I hope आपको पूरा टॉपिक जो था इस वीडियो का वो समझ में आया होगा voting का। नेक्स्ट इज रिजोल्यूशन जो हम नेक्स्ट वाले वीडियो में कवर अप करेंगे। So thank you for your time.